नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। देखिए, आज का विषय है कुल देवी देवता के बारे में। आज जो मैंने सब्जेक्ट लिया है, जो विषय लिया है, वह है कि 14 यानी 14 ऐसे लक्षण जिनसे पता चलता है कि कुल देवी आपसे प्रसन्न है, उनका वास आपके घर में हो चुका है। सबसे पहले जैसे हम इष्ट को अपने आप से ही पूजते हैं, यानी एक ऐसे देवी देवता जिनके लिए हमारे मन से अपने आप करने का मन हो। हर इंसान अपने इष्ट को चुन सकता है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, आप स्वतंत्र हैं। इसीलिए ishwar ने इतने सारे रूप धरे हैं, जो भी आपको प्रिय लगता है वो आप चूज कर सकते हैं। तो उसी प्रकार से कुल देवी देवता भी पहले चूज किए गए थे आपके पूर्वजों के द्वारा। हमारे जितने भी कुल देवी देवता हैं, हमारे जो परिवार हैं हिंदू के, वो किसी न किसी ऋषि के वंशज हैं, जिनसे उनके गोत्र का पता चलता है। और हमारे वही पूर्वजों ने अपने कुल देवी देवता का चुनाव कर लिया था और वही समय से वो पूजा करते आ रहे थे। अब उनसे उन्हें आध्यात्मिक उन्नति मिलती थी, पारलौकिक शक्तियां मिलती थी, जिससे उन्हें बहुत सारे फायदे होते थे। और वहां पर किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्तियां और किसी भी प्रकार का बाधा नहीं होती थी, पार नहीं कर पाती थी। आज के समय में हर इंसान इतना बिजी हो गया है कि उसे अपने कुल देवी देवता का ध्यान नहीं है। इसका कारण एक ये भी है कि ऐसे लोग शहरों में बस चुके हैं आके और धीरे-धीरे ये सभी चीजें भूलते जा रहे हैं। मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि बहुत सारे पूजा पाठ करते हैं, मंत्र जपते हैं, sadhna करते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें फायदा नहीं होता है। और इसके बावजूद भी उनके घर में एक एक करके बहुत सारी घटनाएं होती रहती हैं, जिससे उन्हें फायदा तो कम, नुकसान बहुत ज्यादा होता है। तो मैंने अपने पहले के वीडियो में कई बार बोला हुआ है, मैं अभी फिर से बोल देता हूं कि सबसे पहले अगर आपको sadhna के मार्ग में आगे बढ़ना है या पूजा से आप कुछ चाहते हैं, सिद्धियां, उन्नति, मनोकामनाएं, तो सबसे पहले दो चीज को सही कर लीजिए। एक, अपने पितरों को खुश कर लीजिए और दूसरी, कुल देवी देवता को प्रसन्न कर लीजिए। क्योंकि जो आपके पितृ हैं वही आपकी पूजा का फल आपके कुल देवी देवता तक पहुंचाएंगे और कुल देवी देवता अगर प्रसन्न है तो आपके इष्ट तक बात पहुंचेगी, प्रसाद पहुंचेगा, उसके बाद ही आपको मोक्ष मिलेगा, सिद्धियां मिलेंगी। तो कह सकते हैं ये दोनों चीजें एक तरीके से ब्रिज है और ये ब्रिज टूटा तो बहुत सारे नुकसान आपको देखने को मिलते हैं, पहले पता नहीं चलते हैं। लेकिन अगर यही देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाएं तो आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं, जिससे आपको पता चल जाता है कि आपके घर में कुल देवी देवता का वास है। तो अभी एक एक करके जो भी पॉइंट मैं बता रहा हूं उससे ये पता चलेगा कि आपके घर में कुल देवी देवता का वास है और इसके अपोजिट आप अगर कर देंगे, यानी जो भी मैं पॉइंट बता रहा हूं पॉजिटिव वे में, इसको आप नेगेटिव वे में कर देंगे, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपके घर में देवी देवता का वास नहीं है। तो एक बार में ही दोनों टॉपिक कवर हो जाएंगे। चलिए पहला पॉइंट समझते हैं कि अगर आपके घर में किसी भी प्रकार की अनहोनी नहीं हो रही है, कोई भी प्रकार की दुर्घटना नहीं हो रही है, किसी प्रकार का शुभ समाचार नहीं मिल रहा है, तो बहुत बहुत बधाइयां, आपके घर में कुल देवी देवता का वास है, इष्ट का वास है, ईश्वर का वास है और आपके ऊपर उसका हाथ है। अगली बात, ऐसे इंसान के घर में, ऐसे मुखिया के घर में, ऐसे उस इंसान के घर में जो sadhna करता हो, कभी भी नकारात्मक ऊर्जा नहीं आ पाती है। नकारात्मक ऊर्जा यानी वो आलसी नहीं होता है, दूसरों की बुराई नहीं करता है, न किसी की बुराई सुनता है, न धर्म के विपरीत जाता है, अपनी पूजा पाठ में ध्यान लगाता है और परोपकार, सदाचार सभी पाठ वो करता है। तो इसका मतलब ऐसा इंसान सकारात्मक ऊर्जा से घिरा हुआ है और नकारात्मक ऊर्जा से कोसों दूर है। थर्ड पॉइंट आता है, उसकी उन्नति होती चली जाती है, यानी हर तरफ से उसे सफलता ही सफलता मिलती है, जिंदगी में वो तरक्की करता चला जाता है। फोर्थ पॉइंट आता है कि ऐसे इंसान के घर में कलह नहीं होता है, यानी लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं। देखिए, आप कितना भी पैसा कमा लें, कितना भी खा पी लें, लेकिन अगर घर में आते ही आपके घर में लड़ाई झगड़े स्टार्ट हो जाए, या फिर आप करोड़पति हैं, अरबपति हैं, फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आपके घर में बार बार ताने दिए जाते हों, आप पूजा करने बैठे फिर ताने मिलते हों, आप पूजा sadhna में ध्यान लगाएं, पीछे से लड़ाइयां हो रही, आवाजें आ रही परिवार में, तो आप समझ लीजिए कि आपके घर में अशांति है। तो ऐसा भी अगर आपके घर में नहीं हो रहा है तब भी आपके ऊपर ईश्वर का हाथ है, कुल देवी देवता आपसे प्रसन्न है। पांचवा पॉइंट, ऐसे इंसान को भाग्य का साथ मिलता है, बिना कुछ सोचे समझे उसे बहुत सारी चीजें मिलती चली जाती हैं। जिस इंसान के पास भाग्य का साथ होता है उसे जिंदगी में रुकावटें कम देखने को मिलती हैं। ऐसा इंसान गुलाब की पंखुड़ियों के ऊपर अपने कदम रखता हुआ जिंदगी में आगे बढ़ता चला जाता है। अगला पॉइंट आता है सिक्स नंबर, ऐसे इंसान को बहुत कम संघर्ष मिलता है। देखिए, संघर्ष और भाग्य का साथ ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जब भी इंसान की जिंदगी में संघर्ष कम होता है उसे सब चीजें अपने आप हथेली में मिल जाती हैं। तो बहुत से लोगों को आप ये कहते हुए सुनेंगे कि अरे उसके पास तो भाग्य का साथ है, लकी है किस्मत से वो इंसान। तो ये जो लकी होता है, ये जो भाग्य का साथ होता है, वो भाग्य का खा रहा होता है, यही है कुल देवी देवता का हाथ। अगला पॉइंट सात, आपके इष्ट आपसे प्रसन्न रहते हैं, क्योंकि आपके कुल देवी देवता प्रसन्न हैं तो ये देवता होते हैं, और यह आपसे प्रसन्न है तो आपका भोग भी आपके ईश्वर तक पहुंचाते हैं, इष्ट तक पहुंचाते हैं। तो इष्ट अगर प्रसन्न है तो कुल देवी देवता प्रसन्न है, कुल देवी देवता प्रसन्न है तो इष्ट प्रसन्न है। तो इनमें से दो भी अगर कोई भी दुखी है तो आप कितना भी पूजा पाठ कर लें, कभी भी सफलता आपको नहीं मिल सकती है। अगला पॉइंट आठ नंबर, आपके ऊपर किसी भी प्रकार का कर्जा नहीं चढ़ता। देखिए, कर्ज एक बहुत बड़ी बीमारी है, ये लाइलाज बीमारी है। अगर आप एक बार कर्ज अपने ऊपर चढ़ा दें तो मैंने बहुत से लोगों को अपना पूरा सब कुछ खोते हुए भी देखा है। कर्ज ऐसा होता है कि आपकी रातों की नींद हराम कर सकता है, दिन के चैन खो सकते हैं आप। तो कर्ज बहुत ही बेकार बीमारी है और कर्ज एक बार लेने के बाद इंसान सोचता है कि मैं फिर से कर्ज ले लूं और इस कर्ज को उतार दूं, तो ऐसा नहीं है, कर्ज आपके ऊपर चढ़ता चला जाता है। अगला पॉइंट नौ नंबर, ऐसा इंसान मांगलिक चीजों से रूबरू होता रहता है। ऐसे इंसान के घर में किलकारियां गूंजती हैं, सहनाइयां बजती हैं, मांगलिक कार्य होते हैं, पूजन होता है, हवन होते हैं। टेन नंबर, ऐसे इंसान के घर में किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं होती, किसी भी प्रकार का कोई प्रकोप नहीं होता है। कितनी भी भीषण प्राकृतिक आपदा हो बीमारी के रूप में उस घर को नहीं छुएगी, क्योंकि ऐसा कवच हो जाता है, ऐसा सील्ड लग जाता है। आप कितना भी पैसा कमा लें, अगर एक बार आपको घर में रोग लगा तो आपकी नींद तो हराम होगी होगी, परेशानियां भी होंगी और आपके जो बचे हुए पैसे हैं, जो सेविंग में अकाउंट में आपने जमा कर रखे, वो सब पानी की तरह से बहते चले जाएंगे और रुकने का नाम नहीं लेंगे। अगली बात आती है कि कुल देवी देवता के प्रसन्न होने से आपके बच्चे चिड़चिड़े नहीं होते हैं, आपके बच्चे काम करते हैं। जो विद्यार्थी लोग परीक्षा में सफल होना चाहते हैं, बहुत आसानी से प्रतियोगी परीक्षाओं में, शिक्षा में, कंपटीशन में आसानी से सफलता हासिल कर लेते हैं। तो इसका मतलब आपके घर में कुल देवी देवता का वास है। सबसे बड़ी बात ट्वेल्व नंबर की, ऐसे इंसान का कोई भी शत्रु नहीं होता है और जो शत्रु होता भी है तो उसकी कोई बिसात नहीं होती है, वो कुछ नहीं कर सकता है, सिर्फ कोने में बैठ के अपने हाथों को मसोड़ सकता है, कुछ नहीं कर सकता। यानी ऐसे इंसान का कोई बाल बांका नहीं कर सकता है। शत्रु कितना भी प्रचंड क्यों ना हो, ऐसे साधक के सामने टिक नहीं पाता है। थर्ड यानी थर्टीन पॉइंट यानी वन थ्री नंबर, ऐसे इंसान को कोई भी इंसान धोखा देने की सोच भी नहीं सकता है। धोखा इंसान नहीं खाता है। वह इंसान आपके ऑरा से दूर रहेगा, आपके पास नहीं आएगा, लेकिन धोखा भी नहीं दे पाएगा। अगर धोखा देने की सोचेगा उससे पहले ही उसके साथ धोखा हो जाएगा, क्योंकि ishwar उसके साथ होते हैं। ऐसा इंसान कभी भी जाके कहीं पर भी रो दे तो उस इंसान की हाय यानी उसके आंसू सामने वाले जिसके लिए रो रहा होगा उसको बहुत बुरी तरीके से प्रताड़ित करते हैं और उसको लग जाते हैं और बहुत कुछ भी हो जाता है। लास्ट का पॉइंट फोर्टीन नंबर, ऐसे इंसान को बिना कुछ मांगे सब कुछ मिल जाता है और ऐसे इंसान को पैतृक संपत्ति भी मिलती है। पैतृक संपत्ति बहुत बड़ी चीज होती है। देखिए, अगर आपके पास बहुत सारे पैसे हैं तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपके पिताजी या पहले के दादाजी जिनके पास भी बहुत सारे पैसे हैं लेकिन उसको आप भोग नहीं पा रहे हैं, आप उसमें नजर गड़ा के बैठे हुए हैं, आप सोच रहे हैं कि चलिए नजर नहीं भी गड़ाते हैं तो अब कभी बंटवारा होगा तो मुझे इसमें से कुछ मिलेगा, लेकिन आपके हाथ में आता है ठेंगा, तो इसका मतलब है कि आपके ऊपर किसी का वास नहीं है। तो ऐसे में अगर आपका भाग्य प्रबल है, आपके ग्रह सितारे प्रबल हैं, आपकी चीजें प्रबल हैं, तो अपने आप पैतृक संपत्ति मिल जाती है। ये सारे पॉइंट थे इस वीडियो के। अब मैं आपको एक और बात बताता हूं जो सबसे इंपॉर्टेंट है इन टॉपिकों को छोड़ के। देखिए, इन कुल देवी देवता का आपकी कुंडली से कोई लेना देना नहीं होता है। कोई इस दुनिया में माई का लाल एस्ट्रोलॉजर पैदा नहीं हुआ जो आपको बता सके कि आपके कुल देवी देवता आपसे नाराज हैं या आपसे प्रसन्न हैं, क्योंकि ये जो चीजें होती हैं आपके पूर्वजों से जुड़ी हुई होती है और इसका ज्योतिषी से कोई लेना देना नहीं होता है। यह हमारे कर्मों के ऊपर होते हैं, हमारे पूर्वजों के ऊपर होते हैं, हमारे संस्कारों के ऊपर होते हैं। आपके संस्कार अगर अच्छे हैं और आप चाहते हैं कि इस समय अपनी कुल देवी देवता को प्रसन्न करें, तो इसमें कोई बहुत बड़ा गणित नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बस जैसे आपके पूर्वज आपके कुल देवी देवता को पूजते आ रहे थे, बस उसी तरीके से आप भी पूजना चालू कर दीजिए, सब कुछ अच्छा होने लगेगा। अब सबसे बड़ी बात आती है इंपॉर्टेंट कि अगर आपको अपने कुल देवी देवता का पता नहीं है, जो कि इस वीडियो का एक मेन विषय हो सकता है, और मुझे ऐसे बहुत सारे डीएम इंस्टाग्राम पे भी आए थे जो मैंने रील बनाई थी, तो मैं उन सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि सबसे बढ़िया इसका तरीका होता है कि आप अपनी पूजा sadhna में हमेशा यह इतना भी कह देते हैं कि मेरे कुल देवी देवता जो कोई भी हैं, या तो वो मुझे अपने दर्शन दे, मैं आपकी sadhna पूजा अर्चना करना चाहता हूं, आपको खुश करना चाहता हूं, आपके चरणों में अपने जीवन को समर्पित करना चाहता हूं, कृपया आप मुझे अपना आभास कराएं। तो आपके जो भी कुल देवी देवता हों आप पे कृपा दृष्टि बरसाएं। इसी के साथ इस वीडियो से मैं इजाजत लेता हूं। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।